Hello guys, good evening. तो आज का हमारा मैथ का टॉपिक है ratio, और हमने इससे पहले स्क्वायर कर ली है, क्यूब कर लिया है, क्यूब की ट्रिक। अभी मैं आपको ratio की ट्रिक बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको इसका बेसिक ज़रूर करवाऊंगी, क्योंकि बिना बेसिक आपके कोई ट्रिक कोई काम की नहीं है। तो पहले आपको पता होना चाहिए ratio होता क्या है, ratio काम कैसे करता है, क्वेश्चंस कैसे आते हैं। लगभग हर क्वेश्चन के अंदर हम शॉर्टकट ट्रिक लगाएं तो हमें ratio बहुत काम देता है। मिक्सचर एलिगेशन का हो या परसेंटेज का हो, या कई बार बहुत सारे बड़े-बड़े क्वेश्चन आते हैं जिसको हम ratio की हेल्प से जल्द से जल्द इनको सोल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप इनको बेसिक मैं आपको करवाऊंगी। Then let's start today's session. आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन देखते हैं ratio. जैसे हम बेसिक से स्टार्ट करते हैं, जैसे होता है A by B is equal to two ratio two is to three, तो इसको हम क्या कहते हैं, ratio. इसको हम टू ratio थ्री भी ऐसे लिख सकते हैं। तो इनके अंदर क्या होता है कि जो चेंज होता है वो आपस में दोनों का ही होता है, इनका आपस में रिलेशन होता है जिसको हम ratio कहते हैं। इनके अंदर नंबर में जो चेंज होगा वो हम करेंगे या फिर मल्टीपल की टर्म में, ठीक है, या फिर मल्टीप्लिकेशन की टर्म में जो इनका चेंज होगा, मीन्स मल्टीपल करके चेंज कर सकते हैं या परसेंटेज हम करके इसमें चेंज कर सकते हैं, तभी ये ratio में चेंज होता है, प्लस माइनस करने से ये नहीं होता है। मान लो इसको हम टू से मल्टीपल करते हैं तो ये भी कहेगा मेरे को भी टू से मल्टीपल करो, क्योंकि मेरा तेरे साथ है रिलेशन है, मतलब ratio का रिलेशन है। तो टू से इसको मल्टीपल किया तो इसको भी करना पड़ेगा, यानी फोर बाई सिक्स ये बनेगा, ठीक है। दूसरा मान लो एग्जांपल हम ट्वेंटी फाइव और थर्टी फाइव लेते हैं, तो अगर हम इसमें इसका बीस परसेंट ऐड करते हैं तो हमें इसके अंदर भी इसका बीस परसेंट ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसका बीस परसेंट यानी वन फिफ्थ, जो मैंने परसेंटेज में करवाया था, बीस परसेंट मतलब वन फिफ्थ, इसका वन फिफ्थ क्या है फाइव, और फाइव मतलब इसमें फाइव ऐड करेंगे तो ये थर्टी। अब इसका वन फिफ्थ क्या है सेवन, वन फिफ्थ क्या है सेवन, सेवन इसमें ऐड करेंगे तो फोर्टी टू। अब ये ratio देख लो, ये फाइव पे कटेगा फाइव और सेवन, ये सिक्स पे कटेगा फाइव और सेवन, मीन्स ratio तो वही आया ना फाइव और सेवन। तो इसी तरीके से होता है। तो आगे जैसे कि four four zero four five three zero four is equal to five five zero five, और यहाँ पे आपको निकालना है, आप इसको मेरे को करके दिखाओ फाइव सेकेंड में, पाँच सेकेंड में आप इसको कैसे कर दोगे।
वैसे तो आप इसको इससे मल्टीपल करोगे, इसको एक्स मानोगे, इन दोनों की मल्टीपल करोगे, काटोगे, फिर आएगा। पहले आप इसको करो, कैसे करोगे इसको? तो इन दोनों का डिफरेंस कितना है? फोर फोर ज़ीरो वन का one one zero one, one one zero one difference है। और ये वन वन ज़ीरो वन इसका कितना है? इसका है वन फोर्थ। इसका वन फोर्थ करके देखो यही आ रहा है, मीन्स ट्वेंटी फाइव परसेंट। यानी हमने इसके अंदर इसी का वन फोर्थ यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट हमने इसको बढ़ा के लिखा है। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, इसी का ही ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी वन फोर्थ इसका बढ़ा देंगे। तो वन फोर्थ तो करना आसान है ना यहाँ से। तो ये वन पे गया, फोर पे one carry, three thirteen, three पे गया, फिर टेन, एट टू पे गया और फिर सिक्स पे गया। तो ये हम इसमें वैल्यू जो है ऐड कर देंगे, तो ये आएगा zero three zero two sorry three six and six. तो ये इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट बढ़ते हैं हम। मान लो A is to B is to C दे रखा है आपको, three by two ratio four by five ratio one by three. तो इसको हमें इंटीजर में लिखना है, इंटीजर में इसको कन्वर्ट करना है, होल वैल्यू में इसको लिखना है। तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे जो नीचे दे रखा है टू फाइव और थ्री, इनका हम एलसीएम ले लेंगे, टू फाइव एंड थ्री। इसका एलसीएम क्या आएगा, टू फाइव एंड थ्री, इनका एलसीएम क्या आएगा, थर्टी। अब हम इनको थर्टी से मल्टीपल करेंगे, इसको थर्टी से मल्टीपल, इसको भी थर्टी से, इसको भी थर्टी से, इसको करेंगे तो फिफ्टीन यानी फोर्टी फाइव, इसको करेंगे सिक्स यानी ट्वेंटी फोर, इसको करेंगे टेन यानी टेन। तो इसकी इंटीजर वैल्यू में क्या बन गया, forty five ratio twenty four and ratio ten जो है इसका आंसर आ गया। अंडरस्टूड। आगे देखिए, निकालना है A ratio B ratio three की वैल्यू क्या होगी, क्या वैल्यू होगी इसकी। तो हम क्या करेंगे, हम इनमें से एक कॉमन वैल्यू मान लेते हैं, टू फाइव और थ्री का एलसीएम लेके एक छोटी कॉमन वैल्यू मान लेते हैं। तो इसकी एलसीएम क्या होगा, इसका इसका होगा थर्टी। तो इसको कैसे करेंगे देख लो, मान लो two A is equal to thirty है, फाइव बी भी थर्टी है और थ्री सी भी थर्टी है। ठीक है, तो ए की वैल्यू क्या आएगी, ये ए यहीं रहेगा, टू यहाँ पे डिवाइड में चला जाएगा तो क्या आएगा फिफ्टीन, यहाँ पे फाइव डिवाइड में जाएगा ये आएगा सिक्स, यहाँ पे ये जाएगा टेन। तो फिफ्टीन सिक्स और टेन इनका ये जो रेशियो आ जाएगा, ये इसका आंसर आ जाएगा। आगे देखिए, एक एग्जांपल और है, मान लो A by two is equal to three B is equal to four by three C तो आपको बताना है A ratio B ratio C की वैल्यू क्या होगी। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको इंटीजर को ही एलसीएम मानेंगे। इसका इंटीजर क्या है, वन ही है ना, वन थ्री और फोर का एलसीएम लेंगे, क्या आएगा, ट्वेल्व आएगा। अब हम वही करेंगे, ए बाई टू को ट्वेल्व मानते हैं तो ए कितना आएगा, ए कितना आएगा, ट्वेंटी फोर, क्योंकि ये इसे मल्टीपल होगा। थ्री बाई बी को अगर ट्वेल्व मानते हैं तो बी क्या आएगा, ये डिवाइड में होगा तो फोर आएगा। और फोर बाई थ्री को अगर हम ट्वेल्व मानते हैं तो C four by three C को हम मानते हैं तो ये क्या आएगा, जैसे फोर पे ये कटेगा ना, थ्री पे, और थ्री थ्री जा नाइन, तो इसका आंसर क्या है, twenty four, four and nine जो है इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आगे देखिए और एग्जांपल देती हूँ। A is to two, B is to three and C is to four, then A plus B plus C की वैल्यू फाइंड कीजिए। ए सॉरी एक सेकेंड, इसको थोड़ा सा और चेंज कर देती हूँ मैं। A plus B plus C by C की वैल्यू फाइंड कीजिए, ये कीजिए आप। तो इसमें क्या होगा, इसका इंटीजर हम ये वन वन ही है तो वन वन का एलसीएम वन ही आएगा, तो A by two is equal to one, तो ए क्या आएगा two, B by three is equal to one, तो बी क्या आएगा three, C by four is equal to one, तो सी क्या आएगा फोर। तो ये इसका two ratio three ratio four आ जाएगा। तो इनका ऐड कितना होगा, two plus three, five plus four nine, और बाई फोर यानी नाइन बाई फोर जो इसका आंसर आ जाएगा यहाँ पे। Let's another example, A ratio B ratio three है आपका, two is to three is to four, तो आपको बताना है बी प्लस सी क्या होता है। बी प्लस सी मान लो सेवेंटी सेवन दे रखा है, तो आपको ए बताना है क्या होता है। तो इसके दो मेथड है, या तो हम एक्स मान के कर सकते हैं या फिर सीधा यूनिट मान के भी कर सकते हैं। लेकिन कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें हमें एक्स मानना होता है, तो आप एक्स मान के ही करो, क्योंकि कई बार बिना एक्स माने आप प्रॉब्लम में आ सकते हो, क्योंकि कई बार और क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। इसका मैं आपको एग्जांपल बताऊंगी कि बिना एक्स मानने से आपका नुकसान क्या होगा। तो हम इसको एक्स मान के करते हैं।
Two x, three x and four x. तो ये बोल रहा है बी प्लस सी, यानी B plus C three plus four seven x is equal to seven seven, तो एक्स is equal to क्या होगा, ये सेवन बाई में आएगा तो इलेवन, तो ए की वैल्यू क्या है टू एक्स है, यानी टू मल्टीपल इलेवन यानी ट्वेंटी टू जो है इसका आंसर आएगा। एक क्वेश्चन और देती हूँ जिसमें आपको एक्स मानना ज़रूरी होता है, नहीं तो आप घाटे में जाओगे। देखो मान लो A B and C is equal to होता है one ratio two ratio three, ठीक है। आपको दे रखा है A multiple B multiple C is equal to forty eight. अब देखो बिना एक्स किए क्या करोगे आप, बिना एक्स किए one multiple two multiple three यानी six is equal to forty eight, तो वन is equal to eight, तो ए की वैल्यू आठ निकालोगे आप, लेकिन this is wrong, बिल्कुल गलत है ये। कैसे गलत है ये बताती हूँ मैं आपको कैसे गलत है ये। देखो ये मल्टीपल में है, मल्टीपल अगर हम यहाँ एक्स मानते हैं तो उसका हमें क्या होगा, ये होता है एक्स, वन का मतलब x multiple two x multiple three x is equal to है फोर्टी एट, तो ये two and six, six x cube है ये, ना कि सिर्फ एक्स, क्योंकि प्लस में तो हम इसको एक्स लिख सकते हैं, प्लस में तो ये एक्स आ जाएगा, अगर हमें इनका प्लस करना हो तो ये सिक्स एक्स आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हम ये मल्टीपल करेंगे तो सिक्स की क्यूब आएगा यहाँ पे, तो फोर्टी एट एक्स की क्यूब कितना आएगा, सिक्स पे ये जाएगा तो एट, और एक्स की वैल्यू क्या आएगी टू, और वहाँ पे आप निकाल रहे थे एक्स की वैल्यू एट, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन ऐसे आपका गलत हो सकता है, ठीक है। और अगर यहाँ पे ये अब पूछे कि A plus B plus C क्या होगा, तो टू यहाँ पे ये आएगा टू, ये आएगा टू टू फोर, ये आएगा सिक्स, यानी इसका आंसर क्या आएगा ट्वेल्व, इसका आंसर आ जाएगा, और उस तरीके से आप आंसर को बिल्कुल जो है गलत कर दोगे, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें समझ में आई। तो हम जो है एक दो एग्जाम्पल कर देंगे, बाकी हम कल करेंगे। तो देखिए, in a class there are two Z student, out of them X are boys, what part of class is composed of girl. तो गर्ल्स का क्या पार्ट होगा, तो गर्ल क्या होगी, टोटल कितने जेड, उसमें से बॉयज़ हम माइनस कर देंगे, ठीक है। और हम टोटल में से कितना भाग होगा, यानी कौन सा भाग होगा, तो भाग हम टोटल में से करेंगे यानी जेड में से, तो इसका क्या आएगा वन, इसमें से हम जब कॉमन लेते हैं तो one minus Z X by Z जो है इसका आंसर आ जाएगा, ये इसका आंसर आएगा। तो ये तो सिंपल सा है। अगला देखिए, ये क्वेश्चन कीजिए। A B is equal to two ratio three, B G B ratio three three जो four, D D ratio three, five ratio four, A B C D का ratio बताओ। तो ए बी सी डी का आपको ratio बताना है। तो इसके दो तीन तरीके हैं, मैं दोनों बता देती हूँ आपको कैसे करोगे। मान लो ए और बी हम इसे लिखते हैं दो बटे तीन, तो हम क्या करेंगे, इसमें से और इसमें से कॉमन ले लेंगे, ये है, और इनमें से जो है ये सी कॉमन है, तो इसको कॉमन लेके हम कर सकते हैं। जैसे ये थ्री है तो यहाँ पे थ्री है, थ्री चाहिए, लेकिन अल, अलग चेंज हो तो हम चेंज करेंगे। और यहाँ पे ये फोर है सी तो ये फोर ही है, तो ratio add as it is ही आ जाएगा, जैसे दे रखा है वैसे ही आ जाएगा, ठीक है। Two three four and five, और ये दोनों ही आंसर हो सकते हैं इसके, क्योंकि ये भी इसी तरीके से बन रहा है। जैसे आपको एग्जांपल और दे के बताती हूँ, एक सेकंड, एक एग्जांपल और देती हूँ। जैसे मान लो A B is equal to two ratio three, B और C is equal to three और फोर, तो इसमें तो जैसे कॉमन आ गया ये, तो ए और बी और सी का ratio क्या आएगा, two ratio three and four जो इसका आंसर आ जाएगा। लेकिन बाई चांस अलग अलग हो ये, मान लो मैं मानती हूँ ए और बी टू और थ्री, बी और सी है फोर और फाइव, तब आप क्या करोगे, इसको आप कॉमन करोगे, क्योंकि इसमें कॉमन कौन है, बी है ना, बी है ये, तो इसमें कॉमन ये है, तो इसको हम एक कॉमन टर्म बना लेते हैं। ये थ्री और फोर का एलसीएम ट्वेल्व होता है ना, तो इसको हम फोर से मल्टीपल करेंगे, इसको हम थ्री से करेंगे, तो ट्वेल्व और ट्वेल्व एक जैसा हो गया। अब इसको भी करना पड़ेगा जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, यानी जो इसके साथ करेंगे वही इसके साथ करना पड़ेगा मल्टीपल, और इसको थ्री से किया तो इसको भी थ्री से करना पड़ेगा। अब ये एग्जैक्ट ratio बन जाएगा, ए बी सी का ratio क्या होगा, एट ट्वेल्व एंड फिफ्टीन, ये इसका आंसर आ जाएगा। एक और है इसका तरीका, कैसे करोगे, जैसे मैंने बताया ए बी टू और थ्री, बी और सी फोर और फाइव। इसका एक तरीका और है, देखो A B and C two three यहाँ पे रखेंगे, बी कॉमन है ना, इसको बीच में लिखेंगे और फिर यहाँ पे लिखेंगे फोर एंड फाइव।
ठीक है? अब इनको मल्टीपल कर, इसको तो करेंगे ही। अब इसके पड़ोसी को यहाँ पे रख देंगे। जैसे होता है ना कि खाली प्लॉट पड़ा होता है तो पड़ोसी उसके ऊपर कब्जा कर लेते हैं कि जब तक कोई ना आए, हम यहाँ पे अपना कुछ गाड़ी वगैरह खड़ी कर देते हैं, कुछ और कर देते हैं। तो ये इसका पड़ोसी है, यानी यहाँ लिख देंगे हम थ्री और यहाँ पे ये इसका पड़ोसी, ये इसने अपना सामान रख लिया यहाँ पे, ये हो गया। अब हम इसको यहाँ से ऐसे मल्टीपल कर देंगे, एट थ्री और फोर ट्वेल्व, फाइव और थ्री फिफ्टीन, ये इसका ratio बन गया। आगे देखिए एक दो एग्जांपल और करवा देती हूँ आपको। जैसे ए और बी फोर और फाइव, सी और बी वन और टू। अब A B C, A B और सी निकालो तो ए और बी कितना है, फोर और फाइव, बी और सी कितना है, यहाँ सी भी दे रखा है, ये ध्यान रखना, सी भी दे रखा है, तो बी और सी कितना है, दो और एक। तो यहाँ पे पड़ोसी को बिठा दो। अब यहाँ मल्टीपल कर दो, फोर टू ज़ा एट, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, ये इसका आंसर बन गया। थोड़ा बड़ा और दे देते हैं। ए बी, ए और बी टू। अब बताओ ए बी सी डी का ratio बताओ तो हम क्या करेंगे, तो कॉमन क्या है, कॉमन एक इसमें तो बी लेंगे, इसमें हम इन दोनों में सी लेंगे, तो इसको हम बीच में बिठा देते हैं बी और सी को, और ए और डी यहाँ साइड में रख देते हैं, क्योंकि ये हमें बीच में रखने पड़ेंगे। ए और बी दो और तीन, बी और सी चार और तीन, सी और डी एक और दो। अभी पड़ोसी बैठ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे ये इसका पड़ोसी तीन है, इधर चार है, इधर एक है, एक है। अब इसकी मल्टीपल कर दो आप, फोर टू जा एट, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री थ्री जा नाइन टू जा एटीन। तो आठ ratio बारह ratio नौ ratio अठारह जो इसका आंसर आ जाएगा। तो इसको देख लीजिए आप। अब एक क्वेश्चन और देख लीजिए, ये आप सोल्व करोगे आराम से इसको उसी मेथड से, ठीक है, या फिर इसको करवा देती हूँ मैं पूरा।
क्योंकि ये इंटीजर के अंदर है, पूरा नहीं है। तो आप इसको एक बार ट्राई कर लेना, चलो कोई बात नहीं, मैं आपको इसको कल करवा दूँगी, ठीक है। कल इसको सोल्व हो जाएगा ये, कल इसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आप इतने में ट्राई करना। बस मैं आपको इतनी चीज़ बता दूँ कि ये P दो बटे नौ है और Q एक बटे तीन है, तो इसको पहले इंटीजर में बना लेना, जैसे दोनों का एलसीएम ले लेना नाइन, ये आ जाएगा दो और ये आ जाएगा तीन, तो P और Q दो और तीन आ जाएगा, ऐसे ले लेना, ऐसे क्यू आर और आर एस कर लेना, ठीक है। और ratio बताना है पी एस क्यू आर का। Okay then okay, thank you today's for today's session watching. तो आप इसको देखिए, आगे मैं आपको थोड़े इसके डिफ़िकल्ट क्वेश्चन करवाऊंगी। Thank you so much. Please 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 subscriber बढ़ाइए, जितना हो सके आप इसको शेयर कीजिए, क्योंकि ये मैथ की क्लास है और ये आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार आप देखना शुरू कीजिए, आगे से आगे आपको बढ़िया इसमें टॉपिक भी मिलेंगे, ठीक है। Thank you so much.